ये आंसर करो। What is cytochrome? Iron containing protein. Cytochrome कहाँ मिलेंगे? माइटोकॉन्ड्रिया में मिलते हैं, क्लोरोप्लास्ट में मिलते हैं। इलेक्ट्रॉन कैरियर ईटीएस में दो तरह के हैं, हाइड्रोजन कैरियर और electron carrier. Complex which reduce complex four, cytochrome C, reduce मतलब इलेक्ट्रॉन देना, साइटोक्रोम सी वो कॉम्प्लेक्स नहीं है। कॉम्प्लेक्स फोर ऑक्सीडाइज किसको करेगा? अच्छा कॉम्प्लेक्स अगर लिखना है मुझे तो मैं लिखूंगा कॉम्प्लेक्स थ्री किसके थ्रू? थ्रू साइटोक्रोम सी, मतलब साइटोक्रोम सी के थ्रू भेज रहा है। ऑक्सीडाइज किसको ऑक्सीडाइज करेगा? साइटोक्रोम सी को। एनएडीएस से तीन, एफएडीएस टू से दो। फाइनल इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर ऑक्सीजन है जो पानी बनाता है। एक तो इलेक्ट्रॉन कैरियर है, दूसरा हाइड्रोजन कैरियर है। हाइड्रोजन कैरियर क्या होता है? इलेक्ट्रॉन प्लस प्रोटॉन कैरियर होता है। ये इलेक्ट्रॉन कैरियर है। कौन सी ऑर्गेनल? माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट। क्या आपको ये चीजें समझ में आ रही हैं? क्या ये चीजें समझ में आ रही हैं? आप क्या करेंगे अब इसको, साइटोक्रोम इज आयरन कंटेंट। अब आप ईटीएस एक एक लाइन पढ़ेंगे, ठीक है, आपको आ जाएगी एनसीईआरटी समझ। ऐसा हो ही नहीं सकता कि एनसीईआरटी समझना है, ठीक है। तो हो सकता है आज आपको एक एक्स्ट्रा पार्ट और मिले एक घंटे का, पर आप ईटीएस अब समझ पाएंगे। मैं एक बार समराइज कर रहा हूं, ध्यान से सुन लो। मैं जो समराइज कर रहा हूं उसको एक मिनट सुनेंगे सभी बच्चे। ईटीएस क्या है? इलेक्ट्रॉन की मूवमेंट हो रही है। क्यों हो रही है? एनएडीएस से। किसके थ्रू? कॉम्प्लेक्स के थ्रू। क्यों करना चाह रहे हैं? एटीपी बनाना चाह रहे हैं। एटीपी कैसे बनाएंगे? H प्लस इकट्ठा करके, ठीक है। H प्लस इकट्ठा कहाँ होगा? आउटर इनर मेम्ब्रेन के बीच में। कौन बनाएगा? कॉम्प्लेक्स फाइव बनाएगा। कितने कॉम्प्लेक्स है? One two three four. One किससे इलेक्ट्रॉन लेता है? एनएडीएस से। टू किससे लेता है? एफएडीएस टू से। दोनों किसको देते हैं? यूबीक्यूनॉन को, ठीक है। कितने हाइड्रोजन कैरियर हैं? एक एफएमएन है, दो यूबीक्यूनॉन है, ठीक है। कॉम्प्लेक्स थ्री में हाइड्रोजन कैरियर है, यस यूबीक्यूनॉन। कॉम्प्लेक्स वन में एफएमएन है। कॉम्प्लेक्स फोर में कोई हाइड्रोजन कैरियर है? नहीं, वहां साइटोक्रोम ए और ए थ्री है, ठीक है। इतना कम।